हेलो फ्रेंड्स, आपका निकिता's किचन में स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ झटपट बनने वाली कढ़ाई में gehun ke aate ki nan khatai. तो अगर आपको मेरी ये नानखटाई की रेसिपी पसंद आती है तो रेड बटन दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो चलिए बनाते हैं नानखटाई। नानखटाई बनाने के लिए मैंने एक कप गेहूं का आटा लिया है, साथ ही ले रही हूँ आधा कप चीनी। तो ये पिसी हुई चीनी ली है मैंने आधा कप, और उसी के साथ ले रही हूँ आधा कप बेसन, आधा कप मैंने घी लिया है। उसी के साथ ले रही हूँ दो चम्मच बारीक वाली सूजी, एक चम्मच बेकिंग पाउडर और आधा चम्मच ले रही हूँ इलायची का पाउडर और चुटकी भर ले रही हूँ नमक। तो नानखटाई बनाने के लिए मैं सबसे पहले बाउल में घी डालूंगी। ये घी मैंने घर का लिया है, पर अगर हम चाहें तो सादा घी भी ले सकते हैं या तेल में भी बना सकते हैं। उसी के साथ डाल रही हूँ चीनी आधा कप। मेजरिंग कप हमारे पास अगर नहीं है तो हम कोई भी कटोरी से भी मेज़र कर सकते हैं, बस हमें उसी कटोरी से सभी चीज़ों को मेज़र करना है। तो देखिए चीनी को और घी को मैं अच्छे से फेंट रही हूँ। इसे हमें दो से तीन मिनट के लिए इस तरह से फेंटना है, एक ही दिशा में फेंटना है जब तक कि इसका क्रीमी टेक्सचर ना आए, बस इतना हमें ध्यान रखना है। तो देखिए इस तरह से मैं इसे फेंट रही हूँ, आप देख सकते हो इसका कलर चेंज हो रहा है और ये बिल्कुल क्रीम के जैसा बनकर रेडी हो रहा है। तो इस तरह इसे हमें एक जैसा फेंटना है, इसके अच्छे से गुठलियाँ भी निकल जाना चाहिए और ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाना चाहिए, इतना हमें फेंटना है। सिर्फ हमें दो मिनट लगेंगे इसे फेंटने में। वीडियो मैंने बिल्कुल भी एडिट नहीं किया है, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बता रही हूँ, पर ये प्रोसेस करना बहुत ही ज़रूरी रहता है। इसके वजह से ही नानखटाई हल्की बनेगी, बिल्कुल खस्ता आएंगी खाने में और ये अच्छे से फूलेंगी। तो देखिए इस तरह से बन जाना चाहिए, बिल्कुल परफेक्ट हमने फेंट लिया है और सिर्फ दो मिनट लगे हैं फेंटने में। अब साथ ही डाल रही हूँ आधा चम्मच बेकिंग पाउडर, आधा चम्मच डाल रही हूँ इसके अंदर इलायची का पाउडर, चुटकी भर नमक डाल रही हूँ। इससे मीठे का टेस्ट इन्हेंस होता है, इसलिए नमक डालना ज़रूरी रहता है। अगर हमारे पास बेकिंग पाउडर नहीं है तो दो चुटकी भर इतना हमें खाने वाला सोडा डालना है। तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इसके अंदर अब मैं मिक्स कर रही हूँ गेहूं का आटा, ये एक कटोरी लिया है मैंने, आधा कटोरी लिया है बेसन और दो चम्मच ले रही हूँ मैं बारीक वाली सूजी, जिससे कि नानखटाई का टेक्सचर बढ़िया आता है। तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बिल्कुल जिस तरह से हम आटे को गूंदते हैं उस तरह से आटा हमें गूंद लेना है। तो पहले मैं इसे मिक्स कर ले रही हूँ।
और उसके बाद में इसे हाथों से हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है, जिससे कि अच्छे से मिक्स हो जाएगा। और जैसा जैसा हम मिक्स करेंगे वैसा वैसा ये अच्छे से बाइंडिंग होगा। तो इस तरह से मैं इसे मिक्स कर रही हूँ। आप देख सकते हो ये थोड़ा सा सूखा लग रहा है, पर जैसा जैसा हम मिक्स करेंगे वैसा वैसा ये आटे की तरह होते जाएगा, बिल्कुल आटे के जैसा गूंदते जाएगा। पर अगर आपको मिक्सचर थोड़ा सा ड्राई लग रहा है तो आप इसमें एक या दो चम्मच वापस से घी ऐड कर सकते हो। तो इसे मैंने एक मिनट के लिए अच्छे से मसल लिया है। तो ये हमारा आटा बनकर रेडी है। आप देख सकते हो बिल्कुल डो फॉर्म में ये आ चुका है। तो इस तरह से मैंने आटा गूंद लिया है। अब इसकी हम तुरंत ही नानखटाई बनाएंगे। आप देख सकते हो डो का कलर येलोइश आया है, इसके अंदर हमने बेसन ऐड किया है। तो अब इसकी मैं नानखटाई बना रही हूँ। तो नानखटाई बनाने के लिए हम इस तरह से टीन भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैं इस तरह से थाली यूज़ कर रही हूँ जिससे कि बहुत सारी नानखटाई मैं एक साथ में बना सकती हूँ। तो सबसे पहले हम इसको ग्रीस कर लेंगे। हम स्टील के प्लेट में या डिब्बे में भी बना सकते हैं। नानखटाई बनाने के लिए हमें मोल्ड वगैरह की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है, तो हम सिंपली कोई थाली में भी बना सकते हैं। तो इस तरह से मैंने इसे ग्रीस कर लिया है। अब एक छोटा सा जो नींबू का शेप रहता है उतना हमें आटा लेना है, क्योंकि नानखटाई थोड़ी सी फूलती भी है, तो इसके लिए इसे हमें थोड़ी छोटी छोटी ही बनाना है, जिससे कि दिखने में भी अच्छी लगेंगी और खाने में भी अच्छी लगेंगी। तो इस तरह से आटा लेना है और बीच में हाथों के बीच में हमें प्रेस कर लेना है। इस तरह से इसे मोटी मोटी बना रही हूँ मैं, जिससे कि ये बनने के बाद थोड़ी सी बड़ी हो जाती है और इसका शेप भी बढ़िया लगता है। तो इस तरह से हमें आटा लेना है और इसे दोनों हथेली के बीच में प्रेस करना है। तो देखिए इस तरह से मैंने बना लिया है। ये नानखटाई बहुत ही बढ़िया लगती है खाने में और बहुत ही हेल्दी भी है, क्योंकि हमने इसमें गेहूं का आटा, बेसन और घी यूज़ किया है, तो ये हम बच्चों को भी दे सकते हैं और जब मन चाहे तब हम इसे बनाकर खा सकते हैं। तो देखिए इस तरह से इसमें मैंने पिस्ते लगा लिए हैं, इसके जगह हम कोई भी ड्राई फ्रूट्स लगा सकते हैं। तो अब इसे हम बेक कर लेंगे। तो बेक करने के लिए मैंने कढ़ाई को 10 मिनट के लिए फुल फ्लेम पर अच्छे से गर्म कर लिया है। ये सबसे इम्पोर्टेंट रहता है क्योंकि हमें इसे कढ़ाई में बनाना है, तो कढ़ाई हमें प्री हीट करना है, तो उसके लिए इसे 10 मिनट के लिए फुल फ्लेम पर हमें कर लेना है। और उसके बाद में इसे 10 मिनट के लिए इस तरह से लो फ्लेम पर बेक होने रख देना है। तो इसे हमें जो छोटा वाला गैस रहता है उसके ऊपर बिल्कुल लो फ्लेम पर इसे हमें बेक कर लेना है। तो देखिए इस नानखटाई बनाने के लिए 10 मिनट मुझे लग चुके हैं। तो आप भी 10 मिनट बाद एक बार चेक कर लिए नानखटाई, क्योंकि ये बहुत बार ऊपर से कलर नहीं आता है पर नीचे से ये जल सकती है।
तो 10 मिनट बाद एक बार चेक कर लीजिए और उसके बाद अगर आपको लगे कि ये नहीं हुई है तो इसे आप और दो से तीन मिनट के लिए रख दीजिए।
तो देखिए नान खटाई मैंने बना ली है और इसे मैंने ठंडा भी कर लिया है। तो ठंडा कर कर ही हमें इसे डिब्बे में भर कर रखना है। तो हम इसे एक महीने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है और और भी रेसिपी देखने का मन हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।